आप लोग यह तो जानते ही हैं, आनंद प्राप्ति के हेतु केवल श्री कृष्ण भक्ति ही साधन है। भक्ति अनेक प्रकार की होती है। भागवत ग्रंथ में ही एक प्रकार की, तीन प्रकार की, पांच प्रकार की, छह प्रकार की, नौ प्रकार की, बारह प्रकार की, चौदह प्रकार की, सोलह प्रकार की, सत्रह प्रकार की, उन्नीस प्रकार की, बाईस प्रकार की, पच्चीस प्रकार की, तीस प्रकार की भक्ति बताई गई है। भक्ति का मतलब है मन को भगवान में लगा देना। तस्मात् केनाप्युपायेन मनः कृष्णे निवेशयेत। भागवत कहती है सातवें स्कंद के पहले अध्याय का इकतीसवां श्लोक, किसी प्रकार से भी मन भगवान में लगे उसका नाम भक्ति। कोई प्रकार हो, प्रकार जीव पर छोड़ दिया। इसलिए कभी कोई किसी प्रकार से भक्ति कर रहा हो तो ये मत बुरी भावना करना, इसको भक्ति करना नहीं आता। चाहे जैसे हो, मन को भगवान में लगा देना ही भक्ति है। किंतु विशेष रूप से सभी आचार्यों ने नवधा भक्ति को स्वीकार किया है। श्रवणम कीर्तनम विष्णोरर्चनम पादसेवनम स्मरणम वंदनम साख्यम दास्यम सख्यमात्मनिवेदनम। सातवें स्कंद के पहले अध्याय का पच्चीसवां श्लोक। प्रहलाद ने नवधा भक्ति बताई है। इसी को सभी आचार्यों ने विशेष रूप से माना है।
इन नौ प्रकार की भक्तियों में भी मैं तीन प्रकार की भक्ति ही बताता हूं, जो सबसे प्रमुख है। श्रवण, कीर्तन, स्मरण। सुखदेव परमहंस ने परीक्षित को यही तीन बताए थे। परीक्षित ने पूछा था, यच्छ्रोतव्यमथो जप्यम यत् कर्तव्यम निर्भिप्रभो स्मर्तव्यम भजनीयम वा ब्रूहि यद्वा विपर्जयम। पहले स्कंद के उन्नीसवें अध्याय का अठारहवां श्लोक। गुरुजी ये बताइए कि कौन सी भक्ति ऐसी है जिसके करने से शीघ्र लक्ष्य प्राप्त हो जाए। तो सुखदेव परमहंस ने उत्तर दिया था, तस्मात् भारत सर्वात्मा भगवान ईश्वरो हरि श्रोतव्य कीर्तितव्यश्च स्मर्तव्यश्चेच्छता भयम। दूसरे स्कंद के पहले अध्याय का पांचवां श्लोक, अर्थात श्रवण, कीर्तन, स्मरण, ये तीन प्रकार की भक्ति सबसे प्रमुख और सरल और शीघ्र लक्ष्य को दिला देने वाली। फिर कहा, तस्मात् सर्वात्मना राजन हरि सर्वत्र सर्वदा श्रोतव्य कीर्तितव्यश्च स्मर्तव्यो भगवान नृणाम। दूसरे स्कंद के दूसरे अध्याय का छत्तीसवां श्लोक। वही तीन फिर दोहरा दिया सुखदेव जी ने, स्मरण, श्रवण, कीर्तन। श्रवण माने सुनना, आप लोग ये भगवान की बात सुन रहे हैं, ये भक्ति है। और कीर्तन ये तो आप करते ही रहते हैं रोज, भगवान का नाम गाना, गुण गाना, लीला गाना। और स्मरण यानी मन से रूप ध्यान करना।
इन तीनों में भी सबसे प्रमुख है स्मरण। इसलिए वेद व्यास ने बड़े जोरदार शब्दों में कहा कि आलोड्य सर्वशास्त्राणि विचार्य च पुनः पुनः। मैंने छहों शास्त्रों का मंथन किया, वेदों का मंथन किया और ये निर्णय निकाला कि ध्येयो नारायणो हरि, भगवान का स्मरण ही भक्ति है। स्मर्तव्यस्ततम विष्णुर्विस्मर्तव्यो न जातुचित, सर्वे विधि निषेधास्यु रेतरेव किंकरा। स्कंद पुराण भी यही कहता है, पद्म पुराण भी यही कहता है, भागवत भी यही कहती है। भगवान ब्रह्म कार्स्नेन त्रिरन्वीक्ष मनीषया। ब्रह्मा कह रहा है कि मैंने तीन बार वेदों को मथ कर ये निचोड़ निकाला है कि केवल भगवान का स्मरण करना ही ही भक्ति है। दूसरे स्कंद के दूसरे अध्याय का चौतीसवां श्लोक। वैसे रूप ध्यान के लिए आठ प्रकार की तरकीबें बताई हैं, उपाय बताए हैं भागवत में। शैली, दारुमयी, लौही, लेख्या, लेप्या च सैकती, मनोमयी, मणिमयी, प्रतिमाष्ट विधा स्मृता। आठ प्रकार की प्रतिमाएं होती हैं। उसमें बहुत प्रचलित जो हमारे देश में है वो शैली है, माने शिला की, पत्थर की मूर्ति बना लेते हैं, भगवान की मंदिर में रख देते हैं, फिर उसकी सहायता से रूप ध्यान करते हैं। लेकिन कृपालु की राय थोड़ा इससे भिन्न है। कृपालु कहता है देखो भाई, तुम मूर्ति का ध्यान करोगे तो कई बातें सोचनी चाहिए। एक तो मूर्ति का रूप एक ही रहेगा, जैसा मुख बना है, जैसी आंख बनी है, बस वो तो बदलेगी नहीं कि मूर्ति को आप दो दो मिनट में बदलते जाएं।
और मन परिवर्तन चाहता है। एक वस्तु में मन का लगाव अधिक देर नहीं रह पाता। नंबर दो, हम भगवान की पूजा करते हैं, सेवा करते हैं। मान लो मूर्ति में हमने भगवान की भावना की और हम मूर्ति को अच्छा कपड़ा पहनाना चाहते हैं और बड़े बड़े हीरों की माला पहनाना चाहते हैं, लेकिन पैसा नहीं है, गरीब है, क्या करे बेचारा, खिन्न होता है। इसलिए उन्हीं आठ प्रकार की मूर्तियों में एक मूर्ति है मनोमयी। मन से बनाओ, बस कितना आराम। चाहे जहाँ बैठे रहो, मंदिर मत जाओ, वो दूर पड़ता है, पैर से चलना पड़ेगा, फिर वहाँ तमाम लोग बैठे हैं, आँख बंद करके ध्यान करोगे, लोग देखेंगे, कोई कुछ कहेगा, कोई कुछ कहेगा। आप अपने घर में बैठिए, अपने कमरे में बैठिए, खाट पर बैठे रहिए, नहाइए धोइए नहीं, कुछ नहीं, मन से भगवान का रूप बनाइए। जैसा मन कहे आप मन के गुलाम बन जाइए। लंबा लंबा भगवान मन को पसंद है, हो बना लो। ठिगना ठिगना बामना अवतार वैसा बना लो। काला काला रंग पसंद है, काला काला बनवा लो। गोरा गोरा चाहिए हमको भगवान, हाँ वैसा बना लो। मोटा मोटा चाहिए वैसा बना लो। दुबला पतला चाहिए, जैसा आपका मन करे ऐसा रूप बना लो। और बार बार चेंज करते रहो। हमको छोटे से अब भगवान चाहिए, गोद में ले लूँ, ऐसा मन कर रहा है, लो छोटे से बन गए, मन से बना लो।
अब हमको कपड़ा पहनाना है, मन से पूजा कर रहे हैं, मन के बनाए हुए भगवान की। और तो क्या अलौकिक वस्त्र, सोचो ऐसा कपड़ा, ऐसी चमक, ऐसी खुशबू है उसमें, वो पहना रहे हैं श्याम सुंदर को। और कोहनूर हीरा का बाप, अलौकिक दिव्य हीरे की माला पहना रहे हैं, बड़े बड़े हीरे, उनकी चमक बिजली की तरह। और जो मन में आए श्रृंगार करो, बिना पैसे के, खाट पे बैठे बैठे, लेट्रिन में बैठे बैठे, बाथरूम में बैठे बैठे, सब जगह एक सेकंड को पीछा न छोड़ो भगवान का। वो तुम्हारे हृदय में सदा रहते हैं, तो तुम क्यों भूल जाते हो कि हम पवित्र जगह में ध्यान करेंगे? नो नो। वेदव्यास ने पद्म पुराण में कहा है, अपवित्र पवित्रो वा सर्वावस्थांगतो वा। घोर अपवित्र रहो तब भी उनका स्मरण करो तो अपवित्रता पवित्रता में बदल जाएगी। भगवान अपवित्र नहीं होंगे। शुद्ध वस्तु से मिलकर अशुद्ध वस्तु शुद्ध हो जाती है। गंगा जी में कोई कुल्ला कर दे, कोई और नदी मिल जाए तो वो गंगा जी बन जाती है। आग में कोई भी चीज डाल दो तो आग बन जाती है। तो भगवान और संत महापुरुष ये शुद्ध वस्तु हैं, इनसे प्यार करोगे तो तुम अशुद्ध हो शुद्ध हो जाओगे, वो अशुद्ध नहीं होंगे, वो तो शुद्ध ही रहेंगे। तो मन से रूप ध्यान बनाओ। सकृत यदंग प्रतिमस्तपो, मन से मनोमयी भागवतीम ददौ गतिम। सकृत यदंग प्रतिमांतरा, हिता मनोमयी। वो भगवान की प्राप्ति करा देता है, मन का बनाया हुआ ध्यान। परीक्षित को शंका हुई थी कि आघासुर का उद्धार कैसे हो गया? वो तो सारे सखाओं को अपने पेट में ले जा रहा था। तो सुखदेव ने कहा, अरे गधे, तू सोच तो कि जब मन से बनाए हुए भगवान से जीव को भगवत प्राप्ति हो जाती है तो जिसके मुंह में श्री कृष्ण चले गए स्वयं और उसको मार दिया, तो उसको अगर भगवत प्राप्ति हो गई तो कौन सा आश्चर्य है। <laughs> हाँ, तो मन से रूप ध्यान बनाओ और जैसी इच्छा हो वैसा बनाओ और बार बार चेंज भी करो, कपड़े बदलते जाओ। अरे यार, जैसे तुम लोग अपना कपड़ा बार बार बदलते हो, बड़े बड़े आदमी देखो, सवेरे कुछ, दोपहर को कुछ, शाम को कुछ, घर में कुछ, ऑफिस में कुछ, पार्टी में कुछ, ऐसे ही हम अपने श्याम सुंदर के भी हजारों कपड़े से भर दो अलमारियां और निकाल निकाल के पहनाओ, कुछ खर्च तो होना नहीं है मन से। तो ऐसा रूप ध्यान करते हुए ही कोई भी साधना करो, जप करो रूप ध्यान, कीर्तन करो रूप ध्यान। रूप ध्यान प्राण है, ध्यान दो, और सब साधनाएं शरीर है। अगर प्राण निकल गया तो शरीर मिट्टी है। ऐसे ही अगर रूप ध्यान नहीं किया, भगवान का ध्यान नहीं किया, संसार का ध्यान किया, क्योंकि अगर भगवान का ध्यान नहीं करोगे तो संसार का ध्यान अपने आप होगा, होगा, होगा। विश्व में कोई चैलेंज नहीं कर सकता कि हम भगवान का भी ध्यान नहीं करेंगे, संसार का भी नहीं करेंगे। ओ नो नो, इम्पॉसिबल। नहीं कश्चित क्षणमपि जातु तिष्ठत्य कर्म कृत। एक क्षण को भी मन चुप नहीं बैठेगा। अगर भगवान में न लगाया तो संसार में गया।
तेज़ी से गया, लेने ही जाना पड़ेगा अपने आप। जैसे एक मिट्टी का ढेला है, हाथ में पकड़े हो तो पृथ्वी से अलग है, पकड़ना छोड़ दो अपने आप पृथ्वी खींच लेगी। तो मन माया का है, संसार माया का है, इसलिए मन को संसार खींच लेता है अपने आप। चालाकी ये है कि भगवान में लगाते रहो, लगाते रहो, लगेगा नहीं, लगाना पड़ेगा। ये जो बोल देते हो मन नहीं लग रहा है, बार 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 लगाओ तो लगने लगेगा। बार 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 चाय पिया तो फिर चाय में मन लग गया, शराब में मन लग गया, सिगरेट में मन लग गया। पैदा होते ही नहीं किसी ने कहा शराब लाओ। इसी प्रकार भगवान में बार बार मन लगाओ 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 तो फिर लगने लगेगा। फिर तो ऐसा लग जाएगा कि सूरदास चैलेंज करते हैं भगवान को, हृदय ते जब जाहुगे मर्द बदोंगो तो हम तब तुमको जाने मर्द, माने भगवान के बाप बने हो। निकल जाओ हृदय से, नहीं निकल सकते, लेकिन पहले तो लगाना पड़ेगा। इसलिए साधना करते समय तो रूप ध्यान पहले करो, फिर साधना शुरू करो। ये हमारा वाक्य रट लो, पहले रूप ध्यान, फिर कीर्तन या पूजा, जो चाहे सो करो। नंबर एक रूप ध्यान। ये जो हरे राम हरे राम राधे राधे बोलते हो, ये क्या है? ये पुकारना है, हे हरि, हे राम, हे कृष्ण, हे राधे, हमारी पुकार सुनो। जैसे कोई भूखा बच्चा रोता है, मां के लिए भूखा है, दूध पिला दे, ऐसे ही आप रो रहे हैं भगवान से, आनंद दे दो, दर्शन दे दो। संसार नहीं मांगना, मोक्ष भी नहीं मांगना। ये दो दुश्मन है।
तो इस प्रकार जब एक दो घंटे, चार घंटे साधना करते हो तो उसमें तो ध्यान करो ही, और बाकी टाइम में भी भूलो मत। हमारे हृदय में बैठे हैं। देखो, संसार में कोई किसी के पास एक लाख होता है, एक करोड़ होता है, एक अरब होता है, तो वह मेरे पास एक अरब है, ये फीलिंग होती है भीतर से अहंकार की। और हमारे हृदय में तो अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक भगवान बैठे हैं। आइडिया नहीं, द्वासुपर्णा सयुजा सखाया, वेद कह रहा है। सबके अंदर बैठे हैं, बैठे हैं और सदा बैठे रहते हैं। जो गाली देता है उसके अंदर भी बैठे हैं, नोट करते हैं कितनी गाली दी इसने, इसलिए मरने के बाद इसको कितना दंड देना है। डिस्टर्ब नहीं करते, चुपचाप नोट करते हैं। ये फीलिंग बनाइए बार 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 बार। जा रहे हैं, रिक्शे पे बैठे हैं, कार में बैठे हैं, यहां से पंद्रह मिनट का रास्ता है, तो मन तो कुछ न कुछ सोचेगा। अगर भगवान को नहीं सोचते तो माँ है, बाप है, बीबी है, पति है, संसार है, ये सब सोचोगे तो मन गंदा होगा। और मन को शुद्ध करना है, ये हमारी ड्यूटी है। बाकी काम तो गुरु और भगवान करते हैं। हमारा काम श्याम सुंदर के दर्शन और उनके प्रेम के पाने के लिए रोकर आंसू बहाना, ये हमारा काम। हर समय हर जगह ये रियलाइज करना वो हमारे साथ हैं, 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 हैं। इसलिए रूप ध्यान पर प्रमुख ध्यान देना है और रूप ध्यान का बार बार अभ्यास करना है। जब कुछ दिन परिश्रम करके अभ्यास कर लोगे तो अपने आप होने लगेगा। हाँ, वो अंदर बैठे हैं, वो अंदर बैठे हैं, और फिर टेंशन नहीं होगा।
एक तो ये प्रमुख बात मुझे कहनी है। दूसरी बात ये कहनी है, वो संसारी बात है है भगवान से संबद्ध, कि जो अपनी ये संस्था है, इस संस्था के जो प्रमुख कार्यकर्ता लोग हैं, उनमें व्यवहार की कमी है। व्यवहार को दीनता, नम्रता, मधुरता से युक्त करो और ये प्रयत्न करो कि हमारी संस्था से और लोग जुड़ें। जो अलग हो गए हैं उनको जोड़ो, जो नहीं आए हैं उनको लाओ। सबकी ड्यूटी है ये। एक व्यक्ति को भी अगर तुमने समझा बुझा करके अपने गुरु के बारे में, अपने इष्ट देव के बारे में और भगवान की ओर लगा दिया, भगवान प्रसन्न होते हैं इससे। तुमको कमीशन मिलेगा उसमें। तुमने चार जीवों को भगवान की ओर लगा दिया। तो ये प्रयत्न करो औरों को अपनी संस्था में जोड़ने का, और जोड़ने के लिए नम्रता, दीनता एक मेन दवा है। दीनता, अकड़ नहीं, दीनता। हाथ जोड़कर सदा सिर झुकाओ सबके आगे, तभी महान बनोगे। तृणादपि सुनीचेन तरोरपि सहिष्णुना। गौरांग महाप्रभु का आदेश है, तृण से बढ़कर दीन भाव लाओ, सबको अपने से ऊंचा मानो और सहनशील बनो। कोई गाली भी दे दे, अपमानित भी कर दे, तो सोचो मत हमको उसने ये कहा इसलिए। अरे तुम क्या नहीं हो तुमको जो कुछ कहा। अरे काम, क्रोध, लोभ, मोह सब तो भरा है तुम्हारे अंदर। कोई बुराई करेगा तो इसी के अंदर ही तो करेगा, वो ठीक कह रहा, क्यों फील करते हो? और अगर ऐसे फील करोगे तो दीनता नहीं आएगी, तो फिर दीन बंधु से क्या आशा करते हो? सारे जीवन ऐसे रह जाओगे कोरे।
लोग भले ही समझें तुम बहुत बड़े साधक हो, उससे क्या लाभ? लोगों के समझने से क्या होगा? मरने के बाद जो कुछ तुम्हारे भीतर है वो फल मिलेगा। तो अंदर से दीनता की भावना बढ़ाओ और अधिक लोगों को संस्था में जोड़ो, ताकि जैसे आज तुम बड़ी मुश्किल में आठ दिन रोक सके हो महाराज जी को, फिर चैलेंज के साथ अब की बार कौन है, अब की बीस दिन रोकेंगे। बोलिए लाडली लाल की।